आज मेरे समाज की यहाँ पे सर्टारी बैठी है और उस सर्टारी से मैं अपना दुख पर कट करना चाह रहा हूँ एक सकूल के प्रोग्राम में गया मुखहती थी टे तोर पर एक छोटे से दस साल के बच्चे ने बीड से उठकर मेरे से बोला अंकल जी आप वही अंकल हो ना जो मुसलमानों की मेरे लेते हूँ एक बस साल के बच्चे ने मुझे उस बात से बड़ा दुख हुआ इस बच्चे को जिसको अब तक समाज के बारे में कोई नोलिज नी कोई यान नी इसको ऐसा इसको कोण बना रहा है ये शिक्सा इसको कोण दे रहा है आप यहां आते हो आप अपड़ी बाते रखते हो अग मैं भी कुछ बात रखना चाहता हूँ हो ज़कता है दो बाराज ये बाते ना रख पाऊँ क्योंकि सरकार बड़ी करूर है हमारे को तोड़ने का काम करती है मा आज आप सबसे पूचना चाहता हूँ क्या आप लोगों को इस बात का पता लगया हिंदू, मुसल्मान, सीख इनके जगडे की जड़ क्या है ये जहर फैलता क्यों है मुझे इस बात का बड़ा दुख होता जिब ये सुनता हूँ मेरी एक बार एक साती से आपस में वरत अला कोई मेने पूचना आप मेरे को ये बोलते हो कि मैं मुसल्मानों क्या फैवर करता हूँ मैं आप से पूचना चाहता हूँ आपको मुसल्मान गंदे क्यो लगते हैं उस भाई साब का जवाब था क्या आप मुगलों को भूल गए मुगलों ने हमारे साथ क्या किया था एक एक बात को गोर से सुनना तालिमत बजाना मैं अकीकत की बाते करता हूँ अकीकत पे जाना उसका जवाब था आप मुगलों को भूल गए बाबर को भूल गए अक्बर हमायू जांगीर वो हमारे साथ क्या करूर्टा करते थे मैंने उसको जवाब दिया बेका अपनी नोलिज बढ़ाईए मुगल हमारे मुसलमान नहीं थे मुगल जब इस देश में लड़ने के लिए आए जो राना संगा के साथ खड़े वे असनका मेवाथी वो हमारे मुसलमान थे बार बार गंदा गलत इत्यास प्रोश कर आप हमारे को दिखाते हो मुसलमानों ने हिंदुओं पर कहर किया टीवी देखो पत्रकार देखो अगर कोई मुसलमान नाम का आदमी किसी बलतकार में सिमलिप दोता है उस ख़बर को विशव लेवल की बनाया जाता है मैं आप सबसे पूछना चाहता हूँ हिंदूस्तान के अंदर लगबग हर रोज 10,000 बलतकार होते हैं वे अख़बार में क्यों नहीं आते आप लोगों को एक बात बताता हूँ हमारी ऐसली लड़ाई क्या है जब गोरे लोग हमारे यहां आये उसने देखा हिंदूस्तान को को चलाता है गोरे लोगों को दाढ़ी वारों से बड़ी नफरत की दाढ़ी वारे कोन जाट जट जुट हिंदू, हिंदूों के अंदर जाट जो एक मजबूत कोम होती जिसको बोला जाता जाट लेंगे सिख, सिखों के अंदर जाट और अपने जो मोलवी होते हैं जिनके अंदर होते हैं जुट अरे चैकरवा आप एक ही मा के बेटे हो अपना बलड पैचानो अपना रख्ट पैचानो जब अंग्रेजों को पता लगा ये हर लगाई में एक साती खटे होके लड़ते हैं शिर्फ ये ही वो बुलंद आवाज इनको तोड़ा कैसे जाए आप लोगों को तोड़ने के लिए परायो जी दंगा कराया गया 1947 में पूटने लग गई लाखों लोगों की ट्रेन यहां से भरकर मुसल्मान मुसल्मानों की पाकिस्तान जाती है खूंचे लत्पत पाकिस्तान चे हिंदुओं की ट्रेन भरके यहां आती है हिंदुस्तान में उनको लड़वाने वाला कौन था मरवाने वाला कौन था मिटवान में चला गया आप लोग 40% रह गए बाई को भाई से अलग कर दिया गया अलग करने के बाद उन्होंने देखा आज भी ये इस मुलक को चलाने की हिमत रखते हिनको और तोड़ो पंजाब को तोड़ के उसके अंदर से हिमाचल निकाल दिया उसके अंदर से हर्याना निकाल दि पिर भी आप लोग मजबूती के साथ दिखाई दिये उनमें सबसे मजबूत राज शिक 1984 के दंगो के दोरान शिको को इतना बदनाम कर दिया गया कि पगड़ी वारा तंगवादी होता है उसके बाद उसके बाद बदता है मुसल्मान जो आज इस पीड़ा को जेल रहा है उ खटर कहां से आते हैं खटर कहां के थे पाकिस्तान में रहने वारे जो प्यार से हमने अपने हिंदुस्तान के मुल्क में रखे पाकिस्तान से हिंदुस्तान में हमने वसाया और आज जब हम अंदोलन करते हैं वो हमारे को पाकिस्तानी कहते हैं जो हमारे सियम खुद वहां क अदर आती है और आप इस देश को आपस में हिंदू मुसल्मान करवा के लड़वाते हो जिस धर्ती पर आज आप बैठे हो जहां पे इस दिल्ली के अंदर जब ये पगडिया ये टोपिया और ये दाटी वारे एक थे ये दिल्ली हमारी दुलन होती थी आज बड़ा दुख ह दिल्ली को कौन चला रहे जो दिल्ली के दरबारों में जाडू पोचा करते थे उनके लोग कहाँ चले गए वो असली मालिक क्योंके कोई भी प्रोग्राम कर वाले वहीं राजनिती घुज जाती है मुझे दुख है जब हम किसी पीडा को जेलते हैं हम अकेले होते हैं उस सं जफर जिसकी उमर होगी थी असी साल दो चीजें होती देखती ती रियासत का राजा दूसरे राजा के साथ लड़ता ता चाहिए वो हिंदू और मुसलमान उसाट और राजबू तो अपने अपने छेतर को पढ़ाने के लिए रियासत से अलग होता था देहात बात करता हू जब भादूर साजपर को अंग्रेज गैद करने के लिए आए वही राजा जिस से हिंदूस्तान इलता था वही मुगलपूत भागतर दिल्ली के जिस पर तुई पे जिस कोणे पे आप बैठे हो यही गाउ था छोटा साजिस का नाम था मालचा मालचा गाउं की सरन में आता है उस वक्त भी हमारी 307 खाप होती थी 307 खाप के पर दान के पास और यह कहता है मेरी ज्यान बजा लो मैंने जो कुछ किया उसको बूल जाओ आज हम सब हिंदूस्तानी एक हिंदूस्तान के लिए लड़ो यह बात सुनकर आप लोग वो वर्दो वो बुद्रगों आप लो सब कुछ काट के रख देंगे नरक बना देंगे तुमारे जीवन का अंग्रेजों सुल लेना अंग्रेजों को इस बात का पता लगा अंग्रेज भी काप गए दे आप से वो भी कापते थे आप लोग आजा दोड़े से पहले भी आजा थे गुलाम आप नहीं थे अंग्रे करने आप लोगों से इतना ही कहना चाहता हूं जिसने आप लोग मजबूत हो गए अपने बच्चों को पैचा लिए अपने बच्चों को मजबूत कर दिया आप लोगों को अराने वाला कोई नहीं है आप लोगों की मानशीकता गुलाम हो गई या मानशीकता एक परजापतने कुमाल ने पांच गदे बांद रखे चटे गदे को बांदा नहीं उसके पास रसी नहीं थी उसके उपर से ऐसे हाथ भुमागर खुटे की तरफ कर दिया सुबह जब गदों को खोलता है चारू गदे खोलते ही बाग लेते हैं जिस गदे को बांदा नहीं वो वही बंदा रह कि गदा तुरंट दोड़ लिया वही गुलामी की जंजीरे आपके परों में है संशत्राजों में जब अंग्रेजों ने पहली बार आपके राजा को अराया हिंदू, मुसल्मान, सीख सब खड़े-खड़े लाखो आदमियों की भीड़, जब वे विजई जलूस निकाल रहे थे अंग्रेज, आप लोगों को देख रहे थे अंग्रेज, आपके बीच से जलूस निकालते हैं, वहां लाखो हिंदूस्तानी उस जलूस को देखते हैं और उस जलूज को देख टर जो हमारा राजा हार रा था उसी हार पर हम तारिया बजाते हैं हिंदुस्तानी अंग्रेज अपनी किताब में लिखता है हमारी संक्षा 3,000 थी तारिया बजाने वालों की संक्षा 3,000,000 लाग एक आदमी एक पत्थर मारता हिंदूस्तान कभी गुलाम नहीं होता हमें दुख है इस बात का आज भी आप लोगों के हाथ में सत्ता है आज भी आप लोग तकत्वर हो बाबा साथ भीमराओं बेटकर ने तलवार की जगा आपको उंगली की आजादी दी है इस उंगली से बेट सकते क्या करंती लाओगे अपने बड़ों का मन समानी कर सकते क्या करंती लाओगे सबसे पहले आप सभी को एकी बात करूंगा यह जो नफरत का जहे हमारे बच्चों के अंदर फैला है उसके वीचार उमर्स करें कैसे रोप्या चाहे सोचल मीडिया पर हिंदू-मुस बड़ों को नहीं पड़ा मेरे से एक मौनवी साब कह रहे है ते अभी प्रोग्राम में नोर में बेटा कितना पड़ा है। आपने बुद्रकों से नहीं नहीं बाते सीखता हूं। और वही आप लोगों के बीच में बताता हूं। मैं इस पंचायत के अंदर हाथ जोड़के अपने जु आखरी सब्स यही कहता हूं। जो भी माईड पर बोले बुद्रकों का मांसमान रखें। कद का मान सम्मान रखे आप इनका मान सम्मान नहीं करोगे तो कौन करेगा चाहिए वो कितनी भी देर बोले उसकी बात को समझने की कोशिस करे चुनाओ नजदी कहें दो बारा से यही बनेंगे आप लोगों को गुलाम बना दिया जाएगा अब आते टाइम भी मेरे पास कोल आई थी सरकार के किसी नुमाइंदे की बेटा रस्चे कारा नुमेवात में जो तना रोल लिया है ना उसका तना बहुत जल्दी गिप्ट में लगा मैं बहुत जल्दी तेरे पर बलातकार का मुकदमा दर्ज होगा मैंने का मैं अपड़ी पतनी से अलग हर औरत को बेहन के क बोलता हूं बिला फिर क्या हुआ वो हमारा काम है बलातकारी तो लवाना है सरकार हमारी आदमी हमारे हम अपने हाप लवा देंगे मैंने कहा मैं कल मरता आज मर जाओं मेरे सरीर के अंदर जब तक रख्त की आखरी बूंद रहेगी मैं भाईचारे की एकता की बात करता रहूँगा जो मर जी करने हो आप सभी ने इतने प्यार चे मेरी बाते सुनी आप्त ने इतना प्यार प्रेम दिया इतनी कम उमर में इतनी बड़ी स्टेश पर बोलने का मोका दिया आप सभी क्यों सिज उपा के मैं नमसकार और शेहिए सबसे पहले झाल झाल